गुड मार्निंग स्टुडेंट कलास टैंथ इस शिक्स लेसनें बिटा गद्य भाग का हमारा इस्तरी सिख्षा की विरोधी खुर्तों का खंडन जिनके लिखक हैं आचारिया महवीर परसाद विवेदी जी कल तक हमने किया था किस परकार से वेकात की पढ़िल की सुकुंतला जी ने भी अपनी पती सी कटू वचन कही थी और जब वनवास वा था उससे में सीता ने भी राम जी सी कटू वचन कही थी क्योंकि उससे में उसका अपमान कहा था उसने अपनी आगमे कूद कर अपनी अगन मुझे वनमास से क्यों दिया है तो वह अन्याय की विरूद दे जब मनुश्य अपने अन्याय की विरूद दे तो आवाज उठाता ही है लेकिन फिर भी उसमें राम जी के कुल पर कलंक लगने वाली बात है इसलिए सात्रम ने निकांगे उन्हें अपने न्याय का विरूद कोई भी कारी नहीं किया कि बात में पढ़ने लिखने से समाज में कोई अनर्थ नहीं होता है कि इसमें कोई नहीं कहते हैं इस तरू को पढ़ाने लिखाने से समाज में किसी परकार के अनर्थ नहीं होते हैं कोई बुरे कारी नहीं होते हैं अनर्थ करने वाले अनपड और पढ़े लिखे दोनों तरहे की हो सकते हैं कि अनर्थ होईदी होते हैं तो जो पढ़े लिखे लोग हैं वो भी अनर्थ करते हैं अनपढ़ जो लोग होते हैं वो भी ऐसे कारिया करते हैं कि समात में हर परकार की बुराईयां फैलाते रहते हैं घर का कार्मकाज नहीं करते हैं तो इसमें सिक्सा का किसी परकार का कोई भी दोसे नहीं है अनर्थ का कारण दुराचार और पापाचार है श्त्रियां आच्छे बुड़े का ज्यान कर सके उसके लिए श्त्रियों को पढ़ाना आफसक है सर्फ इस्तरियों को क्या है कि उनके लिए क्या अच्छा क्या बुरा क्या हमारे समाज के लिए क्या अच्छा है सर्फ ये सिखाने के लिए इस्तरियों को पढ़ाना बहुत आफसक माना जाता है जो लोग इस्त्रियों को पढ़ने लिखने से रोकते हैं उन्य दंड भी दिया जाना चाहिए वे कहते हैं कि आज के स्वाम में ऐसा करना कि जो लोग ये मांदा की स्वयम तो उपढ़ लिख लेते हैं बड़े बड़े स्कुल कालेजों में लेकिन इस्त्री को पढ़ने नहीं देते हैं ऐसे लोगों पर दंड लगाने चाहिए दंड उने दिया जाना चाहिए ताकि वो आगे कोई भी पूरस्त्री को पढ़ने के लिए मनान नहीं करें इस्त्रियों को अनपट रखना समात के उंती में रुकावट ढागता है सिख्षा सब्द का अर्थ बहुत ही विश्त्रित है फैला हुआ है उसमें सिखने योगे सभी कारे समभाई थुद है तो पढ़ना लिखना भी उसी के अंतरगत आता है इदी वर्तमान की सिख्षा परनाली की कान लड़कियों को पढ़ने लिखने के लिए रुका जाए तो ठीक नहीं है इससे तो अच्छा है कि सिख्षा परनाली में सुधार लाया जाए लड़कों की भी सिख्षा परनाली अच्छी नहीं है फिर स्कूल कालेजों को बंद क्यों नहीं किया जाता कि जो पुरस होते हैं वो भी समाज में हर परकार के दुराचार फैलाते रहते हैं सांती फैला रहते हैं बड़े-बड़े कालेजों स्कूल में पढ़ते रहते हैं लेकिन फिर उस से में उन स्कूल कालेजों को बंद क्यो नहीं हो सकता है एदी विचार करना है तो इसतरी सिख्षा के नियमों पर विचार करना चाहिए उन्हें कहां पढ़ाना चाहिए कितनी सिख्षा उन्हें देनी चाहिए जी किसी सिख्षा दिलानी चाहिए परंतु यह कहना इसतरी सिख्षा में दोस है यह पुर्षों के एंका को बनाए रखने के लिए जूट का सारा उचिते नहीं है अब बता हैं अठमा गद्यान समारा सिख्षा भूत व्यापक सब्द हैं उसमें सिखने योगे विशों का समावेश हो सकता है पढ़ना लिखना तो उसी के इंतर गताता है इस देश की वर्तमान सिख्षा परनाली लेखा के इस्त्री सिख्षा की विरोधिक गुर्तों का खंडन लेखा के महवीर पर सार्थ दोवीदी शिक्सा का क्या रथ हैं शिक्सा का रथ पढ़ना लिखना था अन्य विशों के बारे में जानकरी प्राप्त करना हमें शिक्सा का रथ कहलाता है इस्त्री सिख्षा की विरोधियों को लेखक ने क्या संदीश दिया है कि वर्तमान शिक्षा पर्णाली में उन्हें का कि इस्त्री सिक्षा कौमिक योग्य बनाना चाहिए इस्त्रों को पढ़ाना लिखाना चाहिए समाज में ताकि वो उन्ती के बंद पर पिया कर सर होच के अच्छे ब्रेकिवे पहचाने कर सकें लेखक किस प्रकार के संसोधन की भात करता हैं वर्तमान शिक्षा पर्णाली के संसोधन की भात करता हैं इस्त्रीयों के शिक्षा के लिए हमें उन्हें उप्योगी बनाना चाहिए अत्री की पत्नी धर्म में व्याख्यान देतीस में घंटों पांडीते परकट करी गार की बड़े बड़े प्रहभाधियों को हरा दे यह सब पापी पढ़ने का अपराद है नेवे पढ़ती नेपुजिने पुर्षों का मुकाबला करती हैं योगें इस्त्रीयों के लिए पढ़ना कालकुट और पुर्षों के प्यूश का घुट माना जाता है लेकक ने ऐसा क्यों कहा है कि इस्तरों को पढ़ाने लिखाने से कालगुट जहत और प्यूश यानि के मरत के समाल क्यों माना जाता है आफ्तर में किन दो विधिशियों के नाम बताएगे थी किन के दो उचस्तान प्राप्त नहीं किया है उन इस्त्रियों के भी नाम उन्हें बताए हैं इस्त्रियां नारी निंदकों के अनुसार क्या करती हैं इस्त्रियां नारी निंदकों के अनुसार नारियों को पढ़ाना नहीं चाहिए ऐसिक्सित होने की कांड़ भी पुजिने पुर्षो का मुकाबला नहीं कर पाती हैं शीक्सित नारियों का क्या प्राद बताए गया है कि भी बड़े-बड़े बर्मवादियों पंडितों सास्त्रार्तों आधि को प्राजित कर देती हैं यह उनका प्राद भी बताए गया है इन्हें हराकर वे क्या करते हैं उनका अपमान करती है इस्त्री सिक्षा को क्या नाम दिया गया था काल घुट का इस्त्री सिक्षा को पढ़ा लिखा दे काल घुट जहर का नाम दिया गया था कि वो हर परकार के गल्द कार्ये करती हैं पुरुष सिख्षा के विशे में क्या का पुरुष सिख्षा के विशे में अब इसका घुट यानि कि अम्रत के समान माना जाता है पढ़ना लिखना उनका पुर्षों का तो पढ़ना लिखना अम्रत के समान माना जाता तो इस्तरी क वासरे जनक्यों नहीं लगा था कि लेकक का मानना है कि जब पुराने समाने में हर परकार के विमान बगार उड़ते थी लोग अपना व्यापार करने के लिए जाजों के माध्यम सिक्ष्थान से दूसरी स्थान पर जाते थी जाजों को बनाने का उलेक तो कहीं पर भी नहीं म लेखने होना उनके कोई बड़ी बात तो नहीं यह भी सिद्र ही होता कि पुरानी समय में इस्तियान पड़ थी तो सकुन्तला दुसरे दवारा दुसेंट को कहीं कटू वाकिये लेखक क्यों स्वताभाव है क्यों नहीं है कि दुसरें दुसरे दृफ हैं ने adhereमाना तो उसमें क्या इस्तिरियां आपने हैं अपनी रक्षा के लिए ऐसे वाक्यों का पर्यूख भी कर सकती हैं उन्हेंने कटू वचन बोलकर उस पुर्ष से उस वर्षा करी इस घटना को इस तरी सिक्षा से वंचितने रखने और अंचुनुचित करने के लिए कहा गया था जबकि क्या थी सकुन तलब भूती कम पढ़ी लिखी थी लेकिन उसने भी दूसें से ऐसी कटूबा के कही थी लेकक ने किन सब्दों में सिता की परसंसा कियें कि सिता की परसंसा करते वे लेकक ने कहा कि लक्समत से जोका वैसिद कर ताय की सिता गमार नहीं थी महा ब्रह्म ज्यानी तथा राजा जनक की पुत्री और महा रिश्यू द्वारा ध्रम सास्तर का ज्यान रखने बाली रानी थी दविवेदी जी ने श्त्री सिख्षा की विरोध्यों को क्या पठने के लिए कहा और के पिरोधो को सरीमत भगवत गीता पढ़ने के लिए क्या है कि उन्हेंने क्या अध्या पढ़ने के लिए जो पुराणों में पढ़ी लिखी इस तरियां होती है उनका कोई परमान मांगती है स्रीकर्चन रुक्मनी हरन की कथा में भी लिखा गया था कि उन्होंने भी स्रीकर्षन को एक संदेश भीज़ा था पड़ने लिखने का ऐसे नेक अथाएं हैं जो स्तरियों को अतिन्द कवार मानती हैं सीता ने लक्स्मन के माथम से कौन सा कटू संदेश भीजवाय था कि रावन के संखार के बस्ताथ सीता ने लक्स्मन के माथम से राम कोई कटू संदेश भीजवाय था कि वह अपनी अगनी परिक्स अपनी परवीतरत अपनी सुद्धागनी में कुद कर दे चुकी है और राम पर आरोप लगाती हुनों ने कहा कि लोगों के कहने पर उसने सिता का प्रिताग कर दिया था कुल पर कलंक ने लगा जा ऐसा करके उसने कहा था इधी सिता का प्रिताग नहीं किया था क्या उसने फिर भी कुछ नहीं कहा था उसको युदू और वहें बनवास चली गई थी क्यूं इसका मतलब यह तो नहीं है कि वो पढ़ी लिखी ती गमार थी लेकिन उसने वेभार ऐसा किया था कि वो पढ़ी लिखी नहीं थी क्यूंकि वहें अयुदावासियों पर किसी पर बरकार का कलंग नहीं लगाना चाहती थी इसलिए उसने चुपचाप सभी बरकार के कश्णों को सहन करते भी व्यवाद से निकल चुके थी कि गद्यांस जीवन परीची और यह हमारा अठारा किसन अंसर हो चुके हैं इसके परिक्षाप योगे किसन अंसर ही